दोस्तों, आप लोगों के काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहे हैं कि कुछ सस्ते मॉनिटर्स के बारे में बताइए। जितने भी मॉनिटर्स हैं काफ़ी महंगे हो गए हैं। तो महंगे हो गए हैं, वाकई में महंगे हुए हैं, क्योंकि कुछ ही साल पहले की अगर हम बात करें, पाँच दस साल पहले की, तो उस वक्त छोटे मॉनिटर्स यानी कि 16 इंच के मॉनिटर आया करते थे, जो कि अब आजकल जो ब्रांडेड कंपनियां हैं वो सब बंद कर दी हैं, क्योंकि 22 इंच से नीचे लोग पसंद ही नहीं करते। ज़्यादातर जो चलने वाले साइज़ हैं वो 24 इंच या फिर 27 इंच हो गए हैं। तो 16 इंच जो मॉनिटर हुआ करते थे वो अब नहीं चलते, पहले चला करते थे और उनकी प्राइस साढ़े चार पाँच हज़ार हुआ करती थी। वो बंद हो गए, इसलिए अब जो मॉनिटर आ रहे हैं वो महंगे हो गए, क्योंकि वो बड़े मॉनिटर हैं। ब्रांडेड कंपनियों ने उसको बनाना बंद कर दिया क्योंकि लोगों की चॉइसेस बदल गई। अभी सस्ते में अगर हम 14 से 15 इंच या फिर 16 इंच का कोई मॉनिटर खोजें तो वो नहीं मिलेंगे। तो अभी आज के रेट में कम से कम 17 इंच मॉनिटर मिलते हैं, वो भी जो ज़्यादा फेमस ब्रांड हैं उनके नहीं मिल पाते हैं। तो सस्ते में अगर चाहिए तो वो सारे मॉनिटर कहाँ गए जो 2500, 3000, 3500 में मिला करते थे। तो अगर उन सब प्राइस में अगर आपको कोई मॉनिटर चाहिए, मजबूरी है आपका लेना, बजट नहीं बन रहा है, तो उस प्राइस में कौन सा आ सकता है जिस पर आप काम कर सकते हैं। बहुत अच्छा मॉनिटर हम नहीं कह सकते, लेकिन हाँ आप काम जरूर कर सकते हैं, इस लायक वो होंगे। कौन-कौन से मॉनिटर हो सकते हैं उसके बारे में हम लोग इस video के अंदर बात करेंगे। इसे समझने के लिए video के साथ लास्ट तक बने रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें और कमेंट करना ना भूलें कि आपको किस टॉपिक पर video चाहिए। अगली हम उस पर video बनाने की कोशिश करेंगे। video को लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाते रहें। आइए दोस्तों हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं 17 इंच के अंदर, क्योंकि उससे नीचे अब नहीं मिल पाएगा आपको। 17 इंच के अंदर कंसिस्टेंट का आपको मॉनिटर ये मॉडल मिल सकता है जो 1804 मॉडल के नाम से आता है और ये बड़ा ही फेमस मॉडल रहा है। ये जितने भी सस्ते मॉनिटर्स लोग जो बाय करना चाहते हैं वो लोग काफ़ी सारे शॉप पे, दुकानों पे आपको ये देखने को मिल जाएगा। मात्र 17 इंच के अंदर ये 3000 से 3500 रुपए के अंदर मिल जाता है। और जो खराब होने का इसका रेशियो है 5 से 10% का रेशियो है, बाकी चलता रहता है। क्वालिटी की अगर हम बात करें तो इसको फुल एचडी बोलता है कंसिस्टेंट, लेकिन क्वालिटी के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये एचडी की क्वालिटी आपको दे देता है। तो उस मकसद से अगर आप इसको बाय करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, काम करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे इस कोई भी काम आप इस पर कर सकते हैं। अगर बजट कम है, कलर एक्यूरेसी उतना बेहतरीन आपको नहीं दिखेगी, लेकिन हाँ मार्केट में लोग इस पर फोटोशॉप से भी काम कर रहे हैं, बाकी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह का काम आपको करना है, ऑनलाइन वर्क करना है, तो आप इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं, उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं है। हम बहुत अच्छा इसको नहीं बोल सकते, लेकिन आपका काम ये निकाल सकता है। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो है frontech. Frontech भी एक अच्छा खासा ब्रांड रहा है, सस्ते एसेसरीज वगैरह के अंदर इसका बहुत सारी चीज़ें आती रही हैं, तो इसका भी तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपये के अंदर ये वाला मॉडल बाय कर सकते हैं। ये थोड़ा खूबसूरत मॉडल होता है, इसकी बेजल्स थोड़ी सी कम होती है, क्योंकि सस्ते मॉनिटर जो पहले के मॉनिटर हुआ करते थे उसके अंदर बेजल्स बहुत ज़्यादा आया करते थे। उसके अंदर अगर देखा जाए तो इसकी बेजल थोड़ी सी कम होती है, 17 इंच के अंदर ये भी है। Frontech F T one double nine.
फाइव मॉडल इसका है और ये भी मार्केट में अच्छा खासा बिका हुआ है। Frontech का बहुत सारी पुरानी दुकानों पर आपको देखने को मिल सकता है, बहुत पुरानी दुकानों पर देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि ये भी जब चलता है तो चलता ही है, उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। तो अगर आपको सस्ते में चाहिए तीन हज़ार पैंतीस सौ में तो आप ये भी बाय कर सकते हैं, जो पिछला आपने देखा उसको भी बाय कर सकते हैं, लेकिन उसे थोड़ा सा खूबसूरत मॉडल रहता है और अगर अवेलेबल हो तो आप इसको भी बाय कर सकते हैं। उसके बाद एक्चुअली सत्रह इंच है, Frontech के अंदर ही अगर 19 इंच के अंदर अगर आपको चाहिए तो ये मॉडल बाय कर सकते हैं। Frontech F T one nine eight four model नाम से आता है ये, 19 इंच का मॉनिटर है ये, एच डी रेजुलेशन के अंदर ये आता है। ये करीब करीब चार हज़ार रुपये के आसपास में ये मिलेगा, पैंतीस सौ चार हज़ार के बीच में मिलता है। तो इसको लेना आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो सकता है। सस्ते में 19 इंच के अंदर अगर देखा जाए तो ये भी अच्छा मॉनिटर हो सकता है। इसका भी बेजल कम होता है अगर पुराने मॉडल्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो। Frontech के बड़े ही खूबसूरत मॉडल होते हैं और एच डी क्वालिटी में ठीक ठाक मॉनिटर है, काम के लिए कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो हम आ जाते हैं ZEBRONICS के अंदर। ZEBRONICS के अंदर 18.5 इंच के अंदर देखा जाए तो 19 इंच ही इसको मान करके चला जाता है। ये भी आपको एच डी मॉनिटर ही है, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह के लिए काम करना है, यानी कि एम एस वर्ड वगैरह के किसी भी सॉफ्टवेयर पर अगर आप, आपको काम करना है, किसी भी एप्लीकेशन पर काम करना है तो ये बहुत अच्छे हो सकता है ये भी। बाकी फोटोशॉप कोरल ड्रा में भी काम कर सकते हैं, उतनी प्रॉब्लम नहीं आती है काम करने के लिए। बाकी क्वालिटी पर अगर ध्यान देंगे तो कोई बहुत ही खास कलर नहीं आएगा इसके अंदर, लेकिन फिर भी 16.7 मिलियंस कलर के अंदर आता है तो कहीं ना कहीं एक्यूरेसी थोड़ा ठीक ठाक आपको मिल जाती है। और ये सारे जो भी मॉनिटर मैं दिखा रहा हूँ इसके अंदर एच डी एम आई और वीजीए पोर्ट दोनों ही मिल रहा है, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं। आपके पास जो भी पीसी आपके पास है उसको जो है ये सपोर्ट कर लेगा, चाहे आप एच डी एम आई से कनेक्ट करें चाहे वीजीए से कनेक्ट करें, कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। क्योंकि सस्ते हैं, पैनल पुराना यूज़ हो रहा है, लेकिन नए मॉडल्स को ध्यान में रखते हुए, नए ज़माने को ध्यान में रखते हुए ही ये सारे के सारे बन रहे हैं, इसीलिए साथ में एच डी एम आई जरूर आई हुई है। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो है अमेजॉन बेसिक, जो कि एक ठीक ठाक ब्रांड है। अमेजॉन बेसिक के जितने भी सारे अभी तक जो बने हैं, जो भी प्रोडक्ट्स बने हैं वो ठीक ही ठाक बने हैं, उतना इसके अंदर कोई शिकायत वाली बात नहीं रही है। लेकिन इसका जो एयर कंडीशन आया था अमेजॉन बेसिक का, जिसके अंदर इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स थी, इतनी ज़्यादा शिकायतें थी, जो सिर्फ एयर कंडीशन ही इसके रेपुटेशन को लेकर के डूब गया अमेजॉन बेसिक का। नहीं तो बाकी सारे प्रोडक्ट इतने ख़राब नहीं थे, बाकी सारे प्रोडक्ट अच्छे रहे हैं। तो अगर अमेजॉन बेसिक में जाना है 19.5 इंच के अंदर, यानी यानी 20 इंच इसको मान सकते हैं, 20 इंच के अंदर हम इसको बोलते हैं। थोड़ा सा बेजल इसके अंदर ज़्यादा है, लेकिन ये फुल एच डी जो है रेजोल्यूशन आपको दे सकता है। सिक्सटीन इंटू नाइन हंड्रेड पिक्सल्स के अंदर ये आता है। ना तो ये फुल एच डी है ना तो एच डी है, कुल मिला जुला करके ठीक ठाक क्वालिटी आपको दे देगा अगर आपको काम करना है तो। 16.7 मिलियन कलर इसके अंदर भी है। अगर ये लिख रहा है तो कहीं ना कहीं ये उसको जो है अचीव करने की कोशिश करेगा, क्योंकि अमेजॉन बेसिक पर थोड़ा भरोसा आपको रह सकता है, क्योंकि इसका रेपुटेशन उतना खराब नहीं है। तो ये भी मॉडल आप ले सकते हैं, इस प्राइस रेंज के अंदर ये ठीक ठाक हो सकता है। एच डी एम आई और वी जी ए के साथ में ये आएगा और अल्ट्रा वाइड में है, थोड़ा सा वाइड इसका ज़्यादा है, जो कि दिखने में भी खूबसूरत आपको लग सकता है।
बीस इंच के अंदर आप इसको बाय कर सकते हैं और ये साढ़े चार से पाँच हज़ार के बीच में अक्सर रहा है, लेकिन पाँच से साढ़े पाँच हज़ार के बीच में भी आप इसको ले सकते हैं, दिक्कत नहीं है। तो करंट प्राइस जानने के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जरूर क्लिक करें और साइड में मैं यूट्यूब का भी लिंक दे दे रहा हूँ, यूट्यूब स्टोर का भी लिंक दे रहा हूँ, उस पर भी क्लिक करके आप एक बार देख करें, टैली करें, जहां पर सही प्राइस मिले आप वहां से बाय करें। उसके बाद हम आ जाते हैं थोड़े ब्रांड में, एसर के अंदर। Acer Aopen के अंदर जो है ये मॉडल जो है 20 इंच के अंदर, 19.5 इंच के अंदर ही है, लेकिन 20 इंच के अंदर हम इसको मानते हैं, 20 इंच का ही मॉनिटर हम इसको मान करके चलते हैं। और ये भी एच डी क्वालिटी के अंदर एसर जैसे ब्रांड में अगर आपको मिले पाँच से साढ़े पाँच हज़ार रुपये में तो एक ये अच्छी डील हो सकती है, दिक्कत नहीं है। थोड़े पुराने मॉडल्स हैं, ये बेजल वगैरह आपको मिल सकता है, लेकिन इसके अंदर भी एच डी एम आई और वी जी ए है, यानी कि ये भी नया ही मॉडल्स हैं, सारे के सारे इसी ज़माने में बिकने के लिए बनाए गए हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत पुराना स्टॉक किसी के पास बचा हुआ है और वो आज ला करके बेच रहे हैं, बिक नहीं रहा था तो बिक रहा है, ऐसा नहीं है। ये सारे के सारे मैन्युफैक्चरिंग हो रहे हैं लोगों की रिक्वायरमेंट के हिसाब से, क्योंकि सभी लोगों के पास एक मॉनिटर के लिए पाँच दस हज़ार रुपये नहीं होते। बहुत लोग ऐसे भी हैं जो दस से पंद्रह हज़ार में पूरा सिस्टम ही चाहिए उनको, कोई छोटा सा काम करने के लिए, कोई दुकान पे काम करने के लिए, तो वो कहाँ से वो मॉनिटर बाय करेंगे। तो ये उनके लिए बना हुआ है, आप टेंशन ना लें, ये मॉनिटर जल्दी ख़राब नहीं होता है। एसर जैसा ब्रांड का भरोसा भी आपको मिल रहा है और ये बीस इंच का मॉनिटर आपको करीब साढ़े पाँच हज़ार के आसपास मिल जाए अगर, तो ये आपके लिए अच्छी डील हो सकती है, बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको बिल्कुल बाय करें और ये अच्छा खासा आपका साथ देगा, क्योंकि एसर जैसे ब्रांड का भरोसा भी आपको मिल रहा है। उसके बाद जो है एसर के अंदर ही अगर आपको बाईस इंच का मॉनिटर चाहिए तो आप इस मॉडल को बाय कर सकते हैं। पिछला वाला पाँच से साढ़े पाँच हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा और वहीं पर ये अगर छः से साढ़े छः हज़ार के बीच में मिल जाता है, छः हज़ार के आसपास में, तो आप एक अच्छा डील इसको मान सकते हैं, क्योंकि इस प्राइस के अंदर एसर जैसे ब्रांड के साथ में बीस इंच का मॉनिटर एच डी एम आई और वी जी ए के साथ में आई केयर फीचर भी इसके साथ में मिलता है, यानी कि काफ़ी देर तक अगर आप काम करते हैं तो आपके आंखों को भी कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। और इसके बेजल बस बहुत कम हैं, बाईस इंच का होते हुए इतने कम प्राइस के अंदर ये फुल एच डी है। उन्नीस बीस इंटू दस अस्सी का इसके अंदर पिक्सल मिलेगा। थोड़ा सा अगर ऊपर बढ़ सकते हैं छः से साढ़े छः हज़ार के आसपास में, छः हज़ार के आसपास में अगर आपको बाय करना है तो ये मॉनिटर बिल्कुल आप कंसीडर कर सकते हैं, आपके लिए बेहतर हो सकता है। लेकिन हाँ, जिनकी बजट तीन हज़ार पैंतीस सौ ही है वो पिछला मॉडल ले सकते हैं जिसकी मैंने बात की। इसके अंदर जितने भी सारे मॉनिटर की मैंने बात किया हुआ है वो ठीक ठाक मॉनिटर हैं, किसी को भी आप बाय कर सकते हैं। ये सब मार्केट में जो चल रहे हैं मैं उनको लेकर के आया हूं, जिनको पुराने से पुराने मॉडल देखा हूं मार्केट में आज भी चल रहे हैं, उन सारे मॉडल्स की मैंने बात किया हुआ है। तो इस तरीके से जिनको सस्ता मॉनिटर्स चाहिए इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं अपने बजट के हिसाब से। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो को देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।